आज हम ऐसी sukhdi बनाएंगे जो आप उपवास में भी खा सकते हो। राजगिरा का आटा की मैंने आज sukhdi बनाई है, बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगती है। अभी गरबा का टाइम है और आपको एनर्जी चाहिए, यही एक आप sukhdi खा के जाओगे तो आप में इतनी एनर्जी आ जाएगी, आप गरबा भी अच्छे से खेल सकते हो। तो उपवास में खाने के लिए मैंने आज राजगिरा की sukhdi बनाई है। Yummycook में आपका स्वागत है, मैं हूँ Chhaya. वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना ताकि सारी ट्रिक के साथ मैं बताऊंगी। यहाँ पे मैंने थ्री फोर्थ कप मैंने घी ले लिया है, थ्री फोर्थ कप मैंने राजगिरा का आटा ले लिया है, वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट पीस के लिया है और आधा कप मैंने गुड़ ले लिया है। घी पहले मैं डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसके बाद इसको पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आटा डाला है, लेकिन किसी का फ़ोन आ गया तो वो मेरा स्किप हो गया है। तो मैंने आटा इसके अंदर डाल दिया था, थोड़ा हल्का सा गर्म हुआ घी, उसके बाद मैंने आटा डाल दिया था। उसके बाद हम इसको धीरे आंच पे चलाते जाएंगे और पकाते जाएंगे। फ्रेंड्स, ये प्रोसेस आपको पहले करनी है कि उसको बीच में छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये जल जाएगा। तो ये आप धीरे-धीरे उसको चलाते जाएंगे और अच्छे से पकाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पे नए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और हाँ, मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। आप लोग वीडियो तो देखते हो लेकिन लाइक करना भूल जाते हो। फ्रेंड्स, आपकी एक लाइक से ही मेरे को मोटिवेशन मिलता है, तो मैं आपके लिए अच्छे से वीडियो लेके आऊँगी। तो फ्रेंड्स, एक लाइक करके ही जाना। इसके बाद मैंने थोड़ा सा पक गया था तो थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल दिया मैंने जो पीस के रखा था वो। इसको भी हम घी के साथ और अच्छे से राजगिरा के आटे के साथ उसको पकाएंगे ताकि एकदम बढ़िया से इसकी खुशबू भी आएगी और अच्छे से पकेगा तो बहुत ही अच्छी sukhdi बनेगी। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है, आप देख सकते हो थोड़ा सा कलर चेंज होने लगा है, तो वैसा ही हमको चाहिए। थोड़ा सा पिंक कलर आए और एकदम बढ़िया से स्मेल आए तब तक हम इसको पकाएंगे। तो आपको ज़्यादा इसको ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो कड़वास आएगा। तो थोड़ा हल्का सा पिंक हो जाए तब तक हम इसको पकाएंगे। तो ये एकदम बढ़िया से रेडी हो गया है। अभी इसको मैं नीचे उतार दूंगी और इसके अंदर हम गुड़ डालेंगे। कभी भी ये गलती मत करना कि गैस के ऊपर रख के आप गुड़ डालोगे तो ये आपकी खींची खींची sukhdi बनेगी। तो यहाँ पे मैंने नीचे उतार दिया है और इसके अंदर हम गुड़ डालेंगे। तो मैंने सारा गुड़ डाल दूँगी इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, कभी भी आप ऊपर गैस पे रख के नहीं करोगे तो ये सॉफ्ट वाली अगर आपको sukhdi बनानी है तो आप ऐसे ही बनाओगे तो बहुत ही अच्छी और एकदम सॉफ्ट वाली sukhdi बनेगी। तो मैंने सारा गुड़ डाल दिया है, इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि एकदम बढ़िया से ये मिक्स होगा और कढ़ाई छोड़ेगा। आपको मैं दिखाऊंगी। तो यहाँ पे हम इसको चलाते जाएंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, एकदम बढ़िया और टेस्टी अगर आपको उपवास में खानी है, एनर्जी चाहिए। उपवास में क्या होता है, किसी में एनर्जी नहीं रहती है, तो अगर आपने ये sukhdi खाई है एक ही पीस तो आप में अच्छी एनर्जी भी रहेगी और एकदम बढ़िया से आप इसको एंजॉय कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसको मैं चलाती जाऊंगी और अच्छे से उसको मिक्स कर दूंगी।
तो आप देख सकते हो इसका कलर थोड़ा सा वापस चेंज हो गया है। तो गुड़ मेरा थोड़ा वाइट वाला है। अगर आपने ब्राउन वाला गुड़ डाला तो आपकी sukhdi का कलर थोड़ा ब्राउन आएगा, लेकिन मैंने वाइट वाला डाला है तो मेरा इतना कलर नहीं आएगा। तो आपको टेंशन नहीं लेना ऐसा कि आपकी वाइट बनी है और मेरी ब्राउन बनी है तो वो गुड़ के हिसाब से होगा। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया। आप देख सकते हो कि कढ़ाई छोड़ने लगा है और एकदम बढ़िया से ये मिक्स हो गया है। तो ये कढ़ाई थोड़ी गर्म थी, इसीलिए ये मेल्ट होने लगा है फटाक से। तो ये दस मिनट में बन जाएगी आपको अगर sukhdi बनानी है तो। तो ये आप देख सकते हो एकदम बढ़िया से ये गुड़ एकदम बढ़िया से हो गया है। अभी एक प्लेट ले लूँगी, उसके ऊपर मैं घी लगा दूँगी अच्छे से और हमने जो sukhdi का बैटर है वो इसके अंदर डाल देंगे। तो हम इसको अच्छे से डाल देंगे और इसको अच्छे से फैला के रख देंगे। अगर आपके पास चौकी है तो चौकी में भी बना सकते हो। मेरे पास नहीं थी तो मैंने प्लेट में निकाल दी है और इसको अच्छे से मैं फैला दूँगी। तो सब इक्वल में बने वैसे ही हम उसको फैला देंगे। तो यहाँ पे सारा मैं अच्छे से फैला के रेडी कर दूँगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो एकदम बढ़िया लुक तो आ रहा है, खाने में इतना ही टेस्टी रहेगा। और अगर आपको उपवास में एनर्जी चाहिए तो आप ये sukhdi दिन में एक बार खाओगे तो बहुत ही अच्छे से एनर्जी भी रहेगी और आपको खाना भी अच्छा लगेगा। तो ये मैंने अच्छे से बिछा दी है, इसको प्रेस करते हुए मैं अच्छे से इक्वल कर दूँगी ताकि एकदम बढ़िया से पीस एक ही जैसा बनेगा। तो मैंने कर दिया है रेडी। अभी इसके बाद ऊपर ड्राई फ्रूट में डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने पिस्ता लिया है और बादाम की कतरन ली है, वो इसके अंदर डाल दूँगी। तो ड्राई फ्रूट आप आपके हिसाब से डाल सकते हो, लेकिन इसके साथ पिस्ता और बादाम बहुत ही अच्छा लगता है, इसीलिए मैंने इसको डाल दिया है। इसके बाद मैं इसको 10 मिनट तक छोड़ दूँगी। तो यहाँ पे 10 मिनट छोड़ेंगे, उसके बाद हम इसका कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे इसको 10 मिनट तक छोड़ दूँगी मैं। तो इसको पहले मैं प्रेस कर दूँगी ताकि ड्राई फ्रूट अच्छे से sukhdi के साथ मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे प्रेस करेंगे तो ये निकलेगा भी नहीं और एकदम बढ़िया से रेडी हो जाएगा। इसके बाद मैं 10 मिनट हो गया है तो हम इसका कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसका कटिंग कर दूँगी। तो मैंने स्क्वायर में किया है। अगर आपको ट्रायंगल में करना है, छोटा करना है, बड़ा करना है, वो आप आपकी चॉइस के हिसाब से कर सकते हो। तो मैंने स्क्वायर में ही कटिंग किया है और आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया से आसान तरीके से मैं इसको कटिंग कर सकती हूँ। इतनी सॉफ्ट वाली ये sukhdi बनी है। तो अगर आपकी sukhdi सॉफ्ट नहीं बने तो आप ऐसे ही बनाओगे तो बहुत ही अच्छी sukhdi बनती है। आप गेहूँ के आटे की भी बनाते हो, वैसे ही मैंने आज राजगिरा के आटे की sukhdi बनाई है। बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनी है। आप भी ज़रूर से एक बार ट्राई करना और अगर आप ट्राई करते हो तो मेरे को कमेंट में लिखना कि कैसी sukhdi बनी थी आपकी। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करके ही जाना। तो मैंने यहाँ पे sukhdi आपको निकाल के दिखाऊंगी और इसका कटिंग करके निकालूंगी। तो यहाँ पे मैं निकाल के दिखाऊंगी तो एकदम बढ़िया से ये निकल जाती है और इसका मैं कटिंग करूँगी तो ये एकदम सॉफ्ट वाली ऐसी हमारी sukhdi रेडी हो गई है।
तो एकदम बढ़िया और टेस्टी ऐसी हमारी sukhdi रेडी हो गई है। तो उपवास में खाने के लिए मैंने राजगिरा के आटे की sukhdi बनाई, बहुत अच्छी टेस्टी बनी है। मेरे घर में तो सबको ही अच्छा लगा। अगर आप बनाते हो तो आपके घर में कैसा लगता है वो मेरे को कमेंट में लिखना। Thank you for watching. Bye bye, take care.